असल में Boney Kapoor अपने भांजे मोहित मारवा की शादी से मुंबई पहुंच चुके थे, लेकिन पत्नी Sridevi को सरप्राइज देने के लिए वे दोबारा दुबई पहुंचे। करीब साढ़े पाँच बजे वे दुबई पहुंचे। वहां Sridevi अपने होटल रूम में सो रही थीं। उन्होंने Sridevi को उठाया और डिनर डेट के लिए पूछा। फिर पंद्रह मिनट इसी के बारे में चर्चा की। फिर Sridevi डिनर डेट के लिए रेडी होने वॉशरूम गई। बहुत देर तक Sridevi के बाहर न आने पर Boney Kapoor ने गेट खटखटाया। गेट खटखटाने पर Sridevi ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। चिंतित होने पर बोनी ने Bathroom का दरवाज़ा तोड़ दिया। Bathroom में उन्होंने पत्नी Sridevi को अचेत अवस्था में बाथ टब में गिरा हुआ पाया। यह आपको बता दें कि सूत्रों के मुताबिक यह भी पता चला है कि Sridevi के ब्लड में अल्कोहल सैंपल्स भी मिले हैं। कहा जा रहा है कि होश में ना होने की वजह से उनकी बाथ टब में गिरकर मौत हो गई। क्या उन्हें कोई स्ट्रेस था? सूत्रों के अनुसार यह भी खबर मिली है कि Sridevi अपने होटल रूम से पिछले दो दिन से बाहर नहीं निकली थीं। क्या Sridevi की मौत सचमुच एक मेजर कार्डियक अरेस्ट की वजह से हुई थी या है किसी की साजिश? Sridevi की और खबरों से जुड़ने के लिए अपडेट रहिए हमारे साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलें Bollywood JUNCTION.